वो कहते हैं ना कि काम ऐसा करो कि सभी तरफ नाम हो, ऐसा काम Ranbir kapoor ने animal के साथ कर दिया है। चाहे animal film के बारे में लोग कुछ भी कहें, लेकिन film से film के मेकर्स को फायदा हुआ है और Ranbir kapoor ने ये बात प्रूव कर दी है कि चाहे नेपोटिज्म पर कितनी ही बहस क्यों ना कर लो, अगर टैलेंट है तो आप स्टार किड हो या नहीं हो, आप सक्सेसफुल हो सकते हो। नेपोटिज्म की डिबेट पर Ranbir kapoor जैसे स्टार किड ने फुल स्टॉप लगा दिया है। Ranbir kapoor को इस साल ना सिर्फ सबसे ज्यादा फिल्में मिली है, बल्कि award Show में भी सबसे ज्यादा अवार्ड्स Ranbir kapoor को ही मिल रहे हैं। बीती शाम Ranbir Kapoor Maharashtrian of the year award show में गए। ये अवार्ड Ranbir kapoor ने अपने नाम किया। Jeetendra भी इस award Show का हिस्सा थे। Jeetendra ना सिर्फ इंडस्ट्री के बड़े अभिनेता है, बल्कि Ranbir kapoor के पिता ऋषि kapoor के भी बहुत गहरे दोस्त थे और इन्होंने कई शामें साथ में बिताई है। और उनकी इच्छा थी कि Ranbir के लिए वो कुछ अच्छे शब्द कहे, क्योंकि Ranbir के पिता ऋषि kapoor जिंदा नहीं है, इसीलिए Jeetendra ने एक पिता की तरह Ranbir kapoor के लिए बहुत ही शानदार मोटिवेशनल स्पीच लिखी, जो वो Ranbir के लिए कहना चाहते थे स्टेज पर। Jeetendra ने खुद बताया कि ये स्पीच वो दो दिन से लिख रहे थे, एक कागज़ पर ये स्पीच लिखी। इस स्पीच को लिखने में और किस तरह से बोलना है, इसमें एकता kapoor और उनकी वाइफ शोभा kapoor ने उनकी बहुत मदद की। वो कागज पर लिखी उस स्पीच को अपने कोट की जेब में डालकर साथ भी लेकर आए थे इस award Show में, तो उन्हें पता चला कि स्पीच देना अलाउड ही नहीं है। Jeetendra के लिए ये बहुत ही हार्ट ब्रेकिंग था। हालांकि स्टेज पर जब Jeetendra पहुंचे तो वो खुद को रोक नहीं पाए। उन्होंने ना सिर्फ Ranbir kapoor को प्रेस किया, बल्कि उन्होंने ये बात भी कह डाली कि मैंने Ranbir के लिए स्पीच तैयार की थी, लेकिन यहाँ आकर पता चला कि स्पीच देनी ही नहीं है। खैर, इस इवेंट के दौरान Ranbir kapoor और Jeetendra की बॉन्डिंग की video सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है। दोनों ने एंट्री भी साथ में ली, बहुत ही गर्मजोशी से दोनों ने एक दूसरे को हग किया और एक पिता बेटे वाली बॉन्डिंग इन दोनों में नजर आई।